जय श्री राम, सबको प्रणाम। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग गोलीय दर्पण से संबंधित कुछ जो, जो परिभाषाएं होती है उसको हम लोग समझेंगे। देखिए यहाँ पे पड़ा हुआ है, आप लोग सबसे पहले बता दीजिए कि ये गोल है कि नहीं। अगर नहीं गोल है तो इसको ठोक ठाक के गोल कर सकते हैं। एक बात याद आ गया, लालू यादव जी जो मुख्यमंत्री रहा करते थे, उनका एक चुटकुला है कि जब वो गए थे फुटबॉल जब जो लोग खेलते हैं उनके बीच में गए थे, तो एक उनके बगल में रहता है, मुख्यमंत्री थे तो उनका साथ बॉडीगार्ड तो रहता होगा, है ना। तो बॉडीगार्ड से पूछे कि इन लोग फुटबॉल को बार-बार क्यों मार रहे हैं, ऐसे ऐसे फुटबॉल को क्यों मार रहे हैं। तो बॉडीगार्ड ने बोला कि इसको गोल करना है। तो लालू यादव जी ने बोले कि ये तो पहले से ही गोल है, इसको क्या गोल करेगा, है ना। चलिए तो हम लोग समझते हैं, ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले बता दें बाबू कि इससे प्रश्न पूछा जाता है, ठीक ना, इससे प्रश्न पूछा भी जाता है और इसको समझना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप इसको समझ लीजिएगा तो आपका जो फाउंडेशन है, छोटा-छोटा बात, देखिए एक बात बताते हैं। देखिए जो एग्जामिनर जो एग्ज़ाम लेने वाले होते हैं वो ये सोच के एग्ज़ाम लेते हैं कि आपको ये सब बातें आती है कि नहीं। देखिए कॉन्सेप्ट अगर आपका क्लियर है ना, पहले समझो बात को, कॉन्सेप्ट अगर क्लियर है ना बाबू तो आपका एग्जाम भी क्लियर जाएगा। कारण कुछ ही है ना कि देखिए छोटा-छोटा बात को लोग इग्नोर कर देते हैं और छोटा-छोटा बात से ही आगे देखिए, जैसे आप मान लिया जाए हम बिल्डिंग बना रहे हैं, ठीक है, बिल्डिंग बना रहे हैं, पिलर दे रहे हैं, ठीक है, अब छड़ हम पतला पतला देंगे तो मेन तो जो फाउंडेशन है वो छड़ ही है, पिलर ही है, समझ रहे बात को। पिलर आखिर देते हैं क्यों? ताकि जो रूम है या मकान है वो बढ़िया से मजबूत हो सके। तो एक छोटा सा पार्ट है कि नहीं पूरा रूम का पिलर, एकदम छोटा सा पार्ट है, लेकिन उस पर लोग गौर करते हैं ज़्यादा कि नहीं अगर बढ़िया से अगर हम पिलर को ठोकते हैं तो ये रूम होगा कुछ ही मजबूत। उसी तरह से हम लोग छोटा-छोटा बात को समझेंगे, उसके बाद हम लोग बड़ा-बड़ा बात भी सीखेंगे। चलिए समझते हैं। सबसे पहले बात बता दें बाबू कि ये कांच का एक टुकड़ा है, ठीक ना, सॉरी मतलब कि कांच का एगो गोला है, ठीक है। चलिए जिसका अगर आधा हम कर देते हैं तो अगर बाहरे से हम रंग देते हैं, पहली वीडियो में हम बता चुके हैं, अगर नहीं देखे हैं तो जा करके देख लीजिए, ठीक ना, इससे हमको फायदा होगा, आपका लाभ होगा, है ना। चलिए तो अगर हम बाहर से रंग देते हैं बाबू, बाहर से रंग देते हैं तो कौन सा दर्पण बनता है जी? अवतल दर्पण। कौन सा दर्पण बनता है बाबू? अवतल दर्पण। तो इससे एगो परिभाषा भी बन गया कि अवतल दर्पण किसको कहते हैं, तो जेकर बाहरे से लपेटल रहता है, मतलब लपेट दिया जाता है, पुताई कर दिया जाता है, रंग दिया जाता है, उसे अवतल दर्पण कहते हैं। समझ रहे हैं बात को? वीडियो को पूरा देखो भाई, तब ना समझ में आवेगा। आप देखते हैं थोड़ा सा टिपते हैं, उसके बाद आगे निकल जाते हैं, ना ही लगा ना का मास्टर वाह ना पढ़े से, ऐसे मत कीजिए, ठीक ना। हम भी थोड़ा सा पढ़ा रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, ऐसा बात नहीं है, समझें। चलिए समझते हैं। तो बाहर से रंग दिए तो कौन सा दर्पण? अवतल। और अंदरे से अगर रंग दिए ता उत्तल।
बाहर से रंग दिए तो बाबू अवतल दर्पण, अंदर से अगर रंग दिए तो उत्तल दर्पण, ठीक है। और बाहर से अगर रंगल है ना तो एक अपोजिट साइड, मतलब कि इधर वाला, जैसे कि देखो एगो इधर होता एगो इधर होता, तो इधर रंग दिए तो ये हो गया अवतल दर्पण हो गया। तो इधर को कुछ बोलेंगे, इस साइडवा के, इस साइडवा के कुछ ही बोलेंगे जी, तो इस साइडवा के बोलते हैं परावर्तक सतह। उसी तरह से इसमें इस साइड आ गया परावर्तक सतह, कोई दिक्कत है नहीं। इसको बोलते हैं बाबू ध्रुव। तो ध्यान दीजिएगा, दर्पण के, दर्पण के बीच वाले बिंदु जो ये रहता है ना, दर्पण के बीच वाले बिंदु को बोलते हैं ध्रुव। ध्रुव किसको बोलते हैं? तो दर्पण के बीच वाले बिंदु को ध्रुव बोलते हैं। एकदम आसान भाषा में समझिए जी, आप लोग समझते तो नहीं है। चलिए, तो दर्पण के बीच वाले बिंदु को कुछ बोलते हैं, ध्रुव बोलते हैं, ठीक है। वक्रता केंद्र किसको बोलते हैं? तो किसी खोखले का जो देखो वक्रता केंद्र, केंद्र मतलब पॉइंट होना चाहिए, सेंटर होना चाहिए, समझ रहे बात को। तो वक्रता केंद्र किसको बोलते हैं? तो खोखले गोले का भाग होता है उसके केंद्र, मतलब कि बीचे में, बीचे में जो रहता है ना उसी को बोलते हैं वक्रता केंद्र। अब वक्रता केंद्र को सी से सूचित करते हैं, कोई दिक्कत हुआ नहीं। चलिए अब देखिए Pradhan aksh किसको बोलते हैं? तो ध्रुव को और वक्रता केंद्र को मिलाने वाली जो रेखा होती है ना, एक सरल रेखा, सरल रेखा जो होती है ना, उसी को बोलते हैं Pradhan aksh या फिर मुख्य अक्ष। समझ में आया? समझ में आ रहा है बात को? चलिए ध्यान दीजिएगा। देखो अब देखो आओ वक्रता त्रिज्या किसको बोलते हैं? तो गोलीय दर्पण के पहले समझो, गोलीय दर्पण जिस खोखले गोले का भाग होता है उसके त्रिज्या को, अरे वृत्त पढ़ा है ना बाबू, वृत्त पढ़ा है ना जी, तो यहाँ से यहाँ कुछ ही बोलते हैं त्रिज्या, यहाँ से यहाँ कुछ ही बोलते हैं त्रिज्या, तो यहाँ से यहाँ ये कुछ ही होगा त्रिज्या। समझ गए हम बात को? इससे पहले वाली वीडियो में भी समझाए हैं, ऐसा बात नहीं है। हाँ, थोड़ा सा पहली बार पढ़ा रहे हैं बाबू तो थोड़ा सा बोलने उलने में दिक्कत होता है, कभी-कभी गलती भी लिखा जा सकता है, तो आप लोग से क्षमा चाहते हैं, ठीक ना। comment करके बताइएगा जहाँ पे गलती होगा, क्योंकि हम सीखने आए हैं और सिखाने आए हैं, हमको पढ़ाने का उद्देश्य नहीं है। हम सीखेंगे और सिखाएंगे, आप लोग को शिक्षा लेंगे और शिक्षा देंगे। और ऐसे भी वो बढ़िया टीचर वही होते हैं जो खुद सीख करके एक दूसरे को सिखाते हैं, ठीक ना। इसलिए बाबू थोड़ा सा अगर गलती उलती भी होता है तो माफ़ कीजिएगा, ठीक ना। इसके लिए क्षमा चाहते हैं, क्योंकि थोड़ा सा दिक्कत होता है बोलने उलने में, क्योंकि पहली बार है बाबू तो थोड़ा सा बोलने में दिक्कत होता है। ऐसे ऑफलाइन कोचिंग पढ़ाए हैं ऐसा बात नहीं है, लेकिन ऑनलाइन में थोड़ा सा अकेले रहता है, मोबाइल अकेला रहते हैं हम दोनों के बीच गपशप चलते रहता है, समझ रहे बात को। तो इस तरह से आप लोग फीलिंग हमको दीजिएगा ताकि हम आगे जाके काम कर सकते बढ़िया से, ठीक ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।